तो इस menu में आ जाएगी, यहां से हम सबसे पहले new job बनाएंगे, new job, suppose one, two, three, कोई नाम हमने उसको दे दिया, ठीक है जी, उसको continue कर दिया, उसके बाद फिर वो job continue किया हमने, ठीक है, job हमारी set हो गई, उसके बाद हम set up में जाएंगे, station set up में, यहां से हम इसको continue करेंगे, orientation with coordinate, continue, यहां पर अब इसको station का ID देंगे, और list करके continue, new point एक बनाएंगे station जिसके उपर उसकी नाम लगा रहे हैं, उसको हमने one नाम दिया, okay, और उसके coordinate दिये, okay, height दी, okay, continue कर दिया, यह हमारा station का data आ गया, height of instrument भी इसको यहां पर हमने दे देनी है, continue हो गया, अब back side की ID हमने इसको देनी है, इधर new करेंगे, back side के ID देंगे, उसके coordinate देंगे, और इसको continue कर देंगे, यह point स्टोर हो जाएगा, अब उसको target के उपर focus करेंगे, ठीक है जी, target के उपर focus करके, आम उसको measure करेंगे, ठीक है, उसके बाद F4 compute, उसके बाद set, उसके बाद old, orientation हमारी set हो गई, और अब हम simple अगले survey की application में चले जाएगे, और यहां से अपना data जो record करना है, जो आगे पढ़ना है, वो काम शुरू करते हैं, ठीक है जी, close कर लेंगे, इसको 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 जाएगे,